अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीवन। आज की रेसिपी में हम बनाने वाले हैं ब्रेड चीज़ sandwich. इसे बनाना बहुत ही इजी है, पाँच मिनट में ये बन करके तैयार हो जाता है और बड़े बच्चे सबको बहुत पसंद आता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले हम ले लेंगे एक पैन और उसमें हम डाल देंगे two tablespoon refined oil. और ऑयल है जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाए हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून बारीक कटी हुई लहसुन और इसे हमें हल्का सा गोल्डन फ्राई कर लेना है। और ये जब हल्का सा गोल्डन फ्राई हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके ले लिया है, इसे इसमें हम ऐड कर देंगे। साथ में मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का शिमला मिर्च ले लिया, उसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और यहाँ पे अगर आपके पास कॉर्न है तो उसे भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसे हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है, हल्का सा सॉफ्ट होने तक, इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब इसे हम एक साइड में कर देंगे और इसी पैन में हम पनीर भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम पनीर ले लिया है और इसे मैंने छोटे छोटे क्यूब में इस तरीके से कट कर लिया है। अब इस पनीर को हमें एक साइड में इस तरीके से दो मिनट के लिए इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने पनीर को फ्राई कर लिया। अब ये सारी चीज़ों को हमें साथ में मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से फ्राई करना है। अब यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। आप इसकी जगह शेजवान चटनी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ में हम इसमें डालेंगे टोमेटो केचप, तो यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून ले लिया है। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे मेयोनीज़, तो मेयोनीज़ भी मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून ऐड कर दिया है। अब इन सब चीज़ों को हमें मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए इसे हमें पका लेना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच नमक। तो नमक इसमें कम ही ऐड करें क्योंकि हम इसमें जो हमने सॉस ऐड की है वो सारी चीज़ों में नमक होता है। साथ में हम इसमें डालेंगे half teaspoon chilli flakes. तो तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे मिक्स हर्ब्स। हाफ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे ओरिगेनो। और अब इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा sandwich का ये स्टफिंग बन करके रेडी है। गैस हम ऑफ कर देंगे और इसे हम नीचे उतार लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ब्रेड और ब्रेड की एजेस को हमें निकाल देना है। इस तरीके से हल्का हल्का निकालना है ताकि sandwich बनाते समय sandwich हार्ड ना हो। और यहाँ पे देख सकते हैं इसी तरह से हमें ब्रेड के एजेस निकाल के रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने चार ब्रेड रेडी कर लिए हैं और जो हमने पनीर की स्टफिंग बना करके रेडी की थी वो स्टफिंग हमें एक साइड से इस तरीके से दो ब्रेड पे रख देना है।
तो यहाँ पे हमें दो साइड में ही सिर्फ स्टफिंग को रखना है। अब यहाँ पे हमने ले लिया है स्लाइस चीज़ और इस तरीके से हमें रख देना। आपके पास जो चीज़ है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब एक साइड से ब्रेड पर हम यहाँ पे ग्रीन सॉस लगाएंगे। आप चाहे तो घर की बनी हुई हरी चटनी भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा हम इस पर टोमेटो सॉस लगा देंगे और दूसरे ब्रेड पर भी हमें टोमेटो सॉस और ग्रीन सॉस लगा के इसे हम रेडी कर लेंगे। अब इसे हमें इस तरीके से कवर कर देना है। अब चलते हैं इसे हम ग्रिल करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा बटर इस तरीके से ग्रीस कर देंगे और यहाँ पे हमने जो sandwich बनाकर रेडी की थी उसे हमें पैन में इस तरीके से रख देना है और एक साइड से इसे हमें हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है और दूसरे साइड से भी हम यहाँ पे बटर अच्छे से चारों साइड से इसे हम इस तरीके से ग्रीस कर देंगे। यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम एकदम लो ही रखना है और कम से कम एक मिनट के लिए सिर्फ इसे हमें फ्राई करना है। एक मिनट के बाद में जब ये हल्का सा गोल्डन हो जाए तो हमें इसे पलट करके दूसरी साइड भी फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे मैं दूसरे sandwich को भी पलट करके दूसरी साइड कर दूंगी और दूसरी साइड भी हम इसे एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आ गया है। sandwich हमारा रेडी है। हम इसे फटाफट से निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे पाँच मिनट में बनने वाला बहुत ही टेस्टी सा sandwich बन करके रेडी है। आप इसे अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दीजिए और ब्रेकफास्ट में दीजिए। आप इसे ऐसे ही खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। चाहे तो आप अपने इसे मनपसंद टोमेटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपके साथ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।